BJP सांसद साक्षी महाराज ने AYODHYA पर फैसले को लेकर SUPREMECOURT का धन्यवाद किया तो साथ ही साथ मोदी और शाह को भी धन्यवाद दिया। उनका कहना था कि जिनकी बदौलत राम मंदिर का फैसला आया और देश में उचित वातावरण बना। साक्षी महाराज से खास बातचीत की हमारे सहयोगी कमलेश सिंह।
SUPREMECOURT ने राम मंदिर बनाने की का मार्ग तो प्रशस्त कर दिया, लेकिन राम मंदिर कैसे बने, क्या इसके लिए कोई कमेटी बने या फिर न्यास बने, इस पर माथा पच्ची भी जारी है। हमेशा बात साक्षी महाराज है जो BJP के सांसद भी हैं, वरिष्ठ नेता भी हैं। सर, आप भी राम मंदिर में आंदोलन से जुड़े हुए रहे थे, अब SUPREMECOURT ने आप पर छोड़ दी है कि एक न्यास बनाई जाए। क्या पहले से जो न्यास कंटिन्यू कर रहा है वो न्यास बनेगी, इससे या केंद्र सरकार भी अपनी ओर से न्यास बनाएगी, तो किन किन लोगों को शामिल किया जाएगा इसमें?
मैं केवल राम मंदिर से जुड़ा नहीं हूं, मैं राम मंदिर के आंदोलन से ही पैदा हुआ हूं और राजनीति में केवल राम मंदिर के कारण, धारा 370 35 के कारण ही मेरा राजनीति में आना हुआ। हजारों बार गला सब तब सूखा जब हम नारे लगाते थे सौगंध राम की खाते मंदिर यहीं बनाएंगे, तो आप लोग पूछते थे तारीख नहीं बताएंगे। तो आपको याद होगा मैंने पिछले दिनों 2019 में कहा था कि 2019 में अगर मंदिर बनना शुरू नहीं हुआ तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा। तो सबसे पहले तो माननीय SUPREMECOURT का इस बात के लिए साधुवाद धन्यवाद कि 40 दिन में सुनवाई करके और 2 हफ्ते में उन्होंने जजमेंट दे दिया। और ये सब इसलिए संभव हुआ कि मोदी प्रधानमंत्री हैं, तो मैं कह सकता हूं मोदी हैं तो मुमकिन है। 70 साल तक कांग्रेस ने शासन किया, 40 दिन का काम 70 साल में नहीं कर पाई। यद्यपि AYODHYA में मूर्तियां रखने का काम कांग्रेस ने, ताला खोलने का काम कांग्रेस ने, शिलान्यास करने का काम कांग्रेस ने, और विवादी ढांचा को तोड़ने का काम भी मैं साक्षी हूं कांग्रेस ने नरसिंहा राव ने किया। हम तोड़ने विश्वास नहीं रखते, हम लोग जोड़ने वाले लोग हैं। कुछ लोग देश को भी जिन लोगों ने तोड़ा, ढांचा भी तोड़ दिया, तो ये तो माननीय SUPREMECOURT का धन्यवाद इस बात के लिए। और SUPREMECOURT के साथ मोदी अमित शाह का इसलिए कि माहौल इनके कारण बना, तब मैंने कहा मोदी हैं तो मुमकिन है।
तो जो कार सेवक मारे गए थे आंदोलन के दौरान, उनके लिए भी लोग कर, डिमांड कर रहे हैं कि कंपनसेशन मिलना चाहिए, भारत रत्न की उपाधि शहीद का दर्जा मिलना चाहिए।
अब 67 एकड़ जमीन में राम मंदिर बनेगा। मेरी भी अपेक्षा है जो कारसेवक अब तक इस आंदोलन में जितने लोग शहीद हुए हैं, जैसे माननीय मोदी जी ने यहाँ पर इंडिया गेट के पास में शहीदों के लिए स्मारक बनाया है, राष्ट्रीय स्मारक, तो वहां कहीं ना कहीं थोड़ा सा स्थान, चाहे एक कमरा ही सही, उन शहीदों के नाम भी होना चाहिए जो इस राम मंदिर के आंदोलन में अपनी आहुति दे करके गए।
तो ये थे साक्षी महाराज, BJP के सांसद, जिनका जिनका डिमांड है कि जो कार सेवक मारे गए थे उनके लिए एक स्मारक जरूर बनाई जाए RAMMANDIR परिसर में ही। और इसके साथ साथ जो लोग उन्नीस सौ तिरानवे में विवादित ढांचा गिराए जाने के जिम्मेदार हैं, उनके खिलाफ जो केस दायर किया है वापस वापस लिया जाए। राहुल के साथ Kamlesh Singh, R9 TV, Delhi.